भारतीय मूल के क्रिकेटर विनायक शुक्ला ने हांगकांग सिक्सेज में अपने शानदार प्रदर्शन से सबका ध्यान खींचा है। उन्होंने 275 रन बनाए, जिसमें 32 छक्के शामिल हैं। ओमान ने भारत के खिलाफ मात्र 4.2 ओवर में लक्ष्य हासिल किया। रविचंद्रन अश्विन और मयंक अग्रवाल IPL 2025 की तैयारियों में जुटे हैं। जेम्स एंडरसन और शोएब अख्तर के प्रदर्शन पर चर्चा हो रही है, जबकि भारतीय टीम की रणजी ट्रॉफी 2024 में संभावनाएं बढ़ रही हैं। भारतीय तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज की हालिया फॉर्म चिंता का विषय बनी हुई है। न्यूजीलैंड के खिलाफ दो टेस्ट में सिराज ने महज दो विकेट लिए हैं। चयनकर्ताओं की उम्मीदों पर खरा उतरने में नाकाम रहे सिराज को अब अपनी गेंदबाजी में सुधार लाना होगा। बीसीसीआई ने ऑस्ट्रेलिया टूर के लिए प्रैक्टिस मैच रद्द कर दिया है। टीम इंडिया अब नेट प्रैक्टिस करेगी, जिसमें खिलाड़ियों को मदद के लिए बुलाया जाएगा। यह निर्णय पिछले प्रदर्शन को ध्यान में रखते हुए लिया गया है, खासकर न्यूजीलैंड के खिलाफ हालिया हार के बाद। IPL 2024 के लिए सभी फ्रेंचाइजी ने अपनी रिटेन लिस्ट जारी की है। कोलकाता नाइट राइडर्स ने अपने कप्तान श्रेयस अय्यर को रिटेन नहीं किया, जो कि एक बड़ी हैरानी की बात है। श्रेयस ने ऑक्शन में जाने का फैसला लिया है। दिल्ली में white ball coach Gary Kirsten ने इस्तीफा दे दिया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ मतभेदों के कारण उनका यह कदम उठाना पड़ा। कर्स्टन का कार्यकाल छह महीने में समाप्त हुआ, जिससे टीम की स्थिति और अस्थिर हो गई है। पूर्व भारतीय बल्लेबाज मोहम्मद कैफ ने न्यूजीलैंड के स्पिनर एजाज पटेल पर विवादास्पद टिप्पणी की है। कैफ ने कहा कि पटेल जैसे गेंदबाज भारत में आम है। उनका प्रदर्शन और गेंदबाजी की गुणवत्ता पर भी सवाल उठाए, जिससे क्रिकेट जगत में हलचल मच गई है। दिल्ली, विराट कोहली ने वनडे क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर का उनचास शतकों का रिकॉर्ड तोड़कर 50 शतक जड़ दिए हैं। न्यूजीलैंड के खिलाफ खेलते हुए उन्होंने यह ऐतिहासिक मुकाम हासिल किया, जो आने वाले खिलाड़ियों के लिए चुनौती बना रहेगा। दिल्ली में भारतीय क्रिकेट टीम ने न्यूजीलैंड के खिलाफ स्पिन गेंदबाजी के सामने बेबसी दिखाई। पूर्व कप्तान केविन पीटरसन ने बल्लेबाजों को सुझाव दिए और कहा कि टेस्ट क्रिकेट में बल्लेबाजी का स्तर गिर रहा है। टीम मौजूदा समय में फॉर्म में नहीं है।
भारत और न्यूजीलैंड के बीच क्रिकेट की चर्चा तेज है, जिसमें रविचंद्रन अश्विन और मयंक अग्रवाल के प्रदर्शन पर नजर है। IPL 2025 और रणजी ट्रॉफी 2024 के लिए खिलाड़ियों की चयन प्रक्रिया भी चल रही है। क्रिकेट के इस उत्साह में सभी की नजरें जमी हुई हैं।